नमो तस्य भगवतो रहतो शम्मा संबुधसे नमो तस्य भगवतो रहतो शम्मा संबुधसे नमो तस्य भगवतो रहतो शम्मा संबुधसे बुध्धं नमामी धंबंग नमामी शंगें नमा तो नमनी करी उन्य बुध्धि को औरी केसी करूना गारी दुख्षी मिटावनी पथु दिया शुखी करन संदा तो शंति कभी रद्विदार संभीड कर तुम भारती की सांग आकर की सीधरा पर शुदिया सभी को ग्या आदर के पात्र शमानिस समस्त मारी मात अए बहने शुजाता शावित्री के शमान हमारी मात सकती इस देश भारत के कड़ धर वच्चे आज में आप लोगों के बीच में प्रिया के शिट कंपनी अलीगन जेटा की तरफशे यनि की शिम्विल आप नालेज विस्रतन वोद शत्त बाबाशाब की ये पावन गाथा लेकर के चली हूँ तरज बारा माशी में और इस गाथा का शंकलन वापध्वे हमारे परती देव जी बुद्ध कथा बाचकोंबीर बौध जी ने दिया है तो आएए सुनते हैं डलता बोध की आवाज में प्रिया केश्ट में जे तु महीना लगो गो तुमी मात मनाती हूँ सु मेरी तथा गती बुद्ध कलम आगी को चलाती हूँ सुनो सब ध्याने लगाई है सुनो सब ध्याने लगाई है बोधि सत्वाबा साम कि दू बात वताई राज महराष्ट सुनो भाई रे राज महराष्ट सुनो भाई रुतना गिरी है जिलागरा मुशातारा कहलाई राम्दी रावा मिरती प्रानन प्यारी नारी नाम भी मावाई कहते जात महार कहलाई है जात महार कहलाई है जलमी चोदी संतान सुनो जबद होने लगाई के घट ना सकते बताते हो के घट ना सकते बताते हो बोधि सत्त की अमरे कहानी तुम्ही सुनाती हो लगो मास में साके हाले आगे को बताती हो लगो मंद में साके हाल आगे को बताती हो ती एचरज की बात बंधु हो बाई सुनाती हो दुखी भी मावाई वारी रे दुखी भी मावाई वारी ही मने क्ले योगेटी और लाल दुखी है दुखी आयत वार थे सोच है दिल में अतिवारी सोच है दिल में अतिवारी रहि सोच रम जी राओख वर्याले उची वरित संतिक नगर में आये हैं लबाई वी मावाई को पास वचने से भरमाए मेरे भीया मेया भीमा की कोक से यहनी बेटा बेटी का जनम होता है यहनी की सभी संताने नश्ट होती जाती है अब तो मेया भीमा बड़ी ही दुखी रहने लगी है सोच रही है मेरी कोक से फुत्र की प्राप्ती होती है लेकिन कोई भी संतान जीवित नहीं रहती है बड़ी ही दुखी है उशिश में एक संत का पधारपन होता है नगर में और मया भीमा को दे करके शंत जी किश्प कारशे मा भीमा को धैर को धारण वनाते हैं धिरज वनाते हैं फिकेरी गम दूरे करो सारी अब जीवित नहीं होंगे लाल मिटेगी सब चिनता थ्यारी संत की बात लई मानी संत की बात लई मानी फिर गम समी कश्पीत मात भीमा मन हर्शानी मेरे थाई वेदो शमे बहुत प्रवतन शील होता है पल में बनता है तो पल में बिगडता है इधर समय ने ऐसी मोडली है जो कि मिया भीमा ने किस प्रकार शे गरवा धड़ संसकार को प्राप्त किया है आईए सुनते हैं अब याग एको हाल सनो सवध्याने लगाई है अब याग एको हाल सनो यवध्याने लगाई है बोधिसत्त की अमरे कहानी गाई सुनाई है जब शमय वितीद हुआ है मया ने गरवा धड़ संसकार को प्राप्त किया और किस प्रकार शे आनंद्राव गोविंद्राव का जनम होता है माभीमा की कोक्षे अब तो घर में खुशियां ही खुशियां चाने लगी है बेटा रिंगू मां भी मां की गरव कुमर आनंद राव जन में आई फेर को पितन जन मलियो और फेर को विन्दन जन मलियो कुछी है विक मां भाई खुछी है मीरा को ही ओ और फेर को थाली अब सुनोई अगारी है तुलसी और मंजला की घर में किलकारी है खुशी मन मात पितावारी रे खुशी मन मात पितावारी तिरा तिरा सुवेदार सुनो सब सज्जन हिटकारी अब तो घर में खुशियां ही खुशियां चाने लगी हैं दो बेटियों ने भी जनम लिया है मंजला और तुलसी का जनम होता है मया भीमा की कोक से समय अब सही गुजरता है नामन में कोई कलेसन दिल में कुई चिनता है चैन से रहते परिवरी वे चैन से रहते परिवरी सब के दिल में यत प्यार सुनो सब सज्जन सरदाली बात आगे की बताती हो बोधि सत्त की अमरी कहानी गाए सुनाती हो इधर रामजी राव की पोस्टिंग यानि की इन दोर में हो जाती है इस प्रकार्शे पुरे परिवार के शात में इधर रामजी राव कहुच जाते हैं आईए सुनते हैं संग में भी मामाई है संग सब पूर परिवार सुनो सब द्हान लगाई समस्या एक वनीवारी रे समस्या एक वनीवारी बहुत बड़ों परिवारी खर्च में होती है रावी तो परिवार को पाले रहे तो परिवार को पाले रहे पत्य पत्नी खुच है की अपनों समें बिताए रहे कलमों आगे को चलाती हूँ रे कलम में आगे को चलाती हूँ पोधि संत की अमरे कहानी गाई सुनाती हूँ इधर अब धीरे धीरे समय बित्यत हुआ है वड़ी परिशानी है पूरे परिवार के साथ में आज रुमया भीमा रामजी राउपना समय बिता रहे हैं साबन महिना लगो खुशी घर घर में इछाई है मा भीमा के गर्व चौद मेर तन गवाई है हुआ मेरा मन हरसानी रे भुआ मेरा मन हरसानी हसी हसी भीमा कहे सुनो मेरी ओ नंदरानी मेरे भीया इधर जब धीरे धीरे समय बितीत हुआ है मैया भीमा ने किस्प्रकार शी गर्वाधर संशकार को प्राप्त की बिता है जब नो मा मा शुरू हो जाता है तो प्रशब बेदना सताने लगती है मा भीमा को रम जिरा खुशी भई भारी करो घर में सत संग न कोई फिकर करो प्यादी क्या भीमा पत भिरता ना दी रे की भीमा पित भिरता ना दी कोई घर में सत संग ध्यान से सुन ना नर ना दी सांत सब के मन में छाई सांत सब के मन में छाई धीरे धीरे गर्व माश पूरू हुई गोगाई महीना नो माय आए गयो रे महीना नो माय आए गयो पर्सब वेद ना दर्द श्रू मा भीमा बदन भयो समय सुहावन पावन दिन की गाथा गाती हो ऐ समय सुहावन पावन दिन की गात गाती हो इधर मेरे भीया किस प्रकार से जम्मा भीमा को यह निकी प्रशब बेदना बहुती सत्ताने लगी है और किस प्रकार यह निकी सन अठारा से एक्यानवे में चौदे अप्रेल पावन दिन किस प्रकार मा भीमा की कोक धन हो जाती है वो दिसत वावा शाव का जनम होता है भादो महिना लगो सन अठारा से एक्यानवे आई पावन दिन चौदे यह प्रेल सुनो समसत्त लाई रात यादी जब बीत गई रे रात यादी जब बीत गई मा भीमा की कोक एक बालक से धन्य भई और भीया वेपन ध्यान देना अब तुम मैया भीमा की कोक हो से सुन्दर सी बेटी का जुनम हुआ है अमारे बोधिसत बावस रापनी जुनम लिया घर में खुशिया ही खुशिया चाने लगी मंगल चार वधाईया बजने लगी है जुनम सुन्दर बेटा को दियो है घर में खुशिया पार सभी मिल मंगल चार की आए गए भीमा के चैया रहे आए गए भीमा के चैया मीरा बाई बुआ खुशिया को गोदी खिलाती है मीरा बाई बुआ खुशिया को गोदी खिलाती है उसी रात में राम जी की उन्नति हो जाती है बने हैं सूबेदार वाई रे बने हैं सूबेदार वाई एं सो पावल भागी चौद में बेटा को भाई इधर राम जी राव की उन्नति हो जाती है उसी रात में यहनी की जिस्ष में हमारे बोदिशत्व बावा साब ने जुनम लिया राम जी राव सूबेदार हो जाते हैं चौद में बेटे का भाग है एं सो पावल भागी चौद में बेटे अको भाई बात ये सत्य बताते हूं बोदिशत्व बाबा साहब की बात बताते हूं अब तो घर में बड़ी ही खुशियां ही खुशियां चाने लगी है ध्यान देना भैया क्वार कहीं समझाए लई बित्वान बुलाई है क्वार कहीं समझाए लई बित्वान बुलाई है धरो नाम भीम सक पाल सुनो सब ध्यान लगाई दयो है पलना कोडारी रे दयो है पलनो कोडारी पजला रही जुलाई संग तुलसी दहना प्यादी अब तो यनिकी मयब हिमा की कोक से चौदवी संतान की रूप में बाबाशाव का जनम होता है और चौदे भाशाओं का ग्यान था चौदे डिगरिया थी खबारे बोदिशत बाबाशाव के पास में इधर मन्जुला और तुलसी दोनों बहने किस प्रिकार से बाबाशाव को पालना में जूलाती है खिलाती है भीम कोगोद खिलाती है ले गे मस्तक को चूम की दिल में बड़ी से हाथी है सियाने कुमर भई हाई गुटनों के वल चलें देखकर सब ही हरसाई सुनरता बड़ी निराली है रे सुनरता अजब निराली है विशु गुरू भगुबान तठागत तुम ही माने आरी है बहे जब पाँच वर सुनाई खेलन लागे बच्चन के सन में शुलियों चितलाई फीव मने इच्छा गाती हूं रे वीम मने इच्छा गाती हूं मेरे भेया इधर बाबा शाम जर पांच वरस के हो जाते हैं तो वच्चों के साथ में खेल खेलने के लिए जाते हैं और क्या खेल खेलते हैं चोर शिपाई का कार्ति की किरिय कलाप भीम बच्चन के सन खेले राजा प्रजा के खेल चोर से पाई बन के दोले उलाने घर में आते हैं उलाने घर में आते हैं जो करे पराबरी उनसे उनको पारी भगाते हैं इधर मया भीमा के घर में उलाने आने लगे हैं शबी शिकायत करते हैं आकर के इधर बुआ मीरा समझाती है बेटा इतना गुदब मत मचाया करो लाल बुआ मीरा समझाती है मया भीमा अपने लिलाकों गोदी उठाती हैं कुमर को शीख दे न्यारी कुमर को शीख दे न्यारी ना काहुस जन्यट करे समया बेत्यारी में तारी और क्या बताती है मैं अभीमा अपने लालकों कुमर अब पड़े है हाई कुमर अब पड़े है हाई बिद्ध्याले बालक जाए भीम मन पड़वे की आई पिता जीस बोले हरसाई रे पिता जीसे बोले वानी दाखिला दे उकरवाई भीम पड़ने की अवठानी अब तो भीव जी तो यह निकी पढ़ने की लगन लग जाती है राम जी राव से अपनी पिताजी से भीव कहने लगे हैं पिताजी मेरा दाखिला करवादो पढ़ने के लिए वच्चों के साथ में जाऊँगा लेकिन बावा साम से राम जी राव मना कर देते हैं बेटा यनिकी पढ़ने के लिए द्वार बंद हैं यनिकी हम लोग शिक्षा जिछा नहीं प्राप्त कर सकते हैं समझाते हैं बेटा पिता जी माता समझावे सिच्चा हक में नाई नीच हम अच्छूत गेलावे बाती ये सत्त बताती हूं रिबाती ये सत्त बताती हूं अब तो एक ही रटल लग जाती है नहीं पिता जी मैं तो पढ़ने के लिए जाऊँगा मेरा दाखिला करवा दो इधर बाबा शाब ने खाना पीना भी छोड़ दिया है पढ़ने की खात्री तनी वड़ी लगल लग गई है आगेन भाईना सेन भीमने रुधन की अभारी दो खाना पीना छोड़ लटन वस पढ़ने की लान द्वारवन सिच्छा के भाई रे द्वारवन सिच्छा के भाई सोच राम जी राव मुसीवत बेटा पे आई इधर राम जी राव बड़े ही चिंतित होने लगे हैं जब अपने उत्र के इतने सब्द सुने हैं पढ़ाना खूब चाहते थे पढ़ाना खूब चाहते थे पर मनवादी सरकार नहीं वो कुछ कर पाते थे समझ में एक बात यही रे समझ में एक बात आई अग्रेजी सेनिक केली उकर से मिले जाए भाई आज राम जी राओ अग्रेजी सेनिक केल्सु पल से जाकर के मिले हैं और बोले क्या दाखिला तो परवाई है दाखिला तो परवाई है विद्याले की सरते सब वेटे समझाई बैठना सब से पीछे हरे बैठना सब से पीछे है रहे हमें साध्यान नहीं तुम किसी को छूना है आज राम जी राव ने अपने बेटा को समझा दिया बेटा देखो दाखिला तो तुम्हारा हो गया और तुम्हें क्या कर रहा है सब से अलग हटके तुम्हें बैठना है क्योंकि हम लोग अच्छूत हैं लोग हम शे घ्रडा करते हैं बताते हैं राम जी राव ने प्रिय पत्रों ताट अपती में नाना ताट अपती संग में नाना नहीं मिलेगा पानी घर से बेटा पी करके जोना कठिन संगर्स सुनाती हूं बोधिसंत के अमरे कहानी तुम्हें सुनाती हूं पूस महीना लगो कि भीम की किसमत भूती गई बड़ा ही समय परवर्टन सील होता है मेरे भाईयो इधर भीम की किसमत फूत जाती है भीमा भाई मैया आज बेटा को इस संसार से छोड़कर के जुदा हो जाती है पूस महीना लगो भीम की किसमत भूती गई भीमा भाई मैया आज बेटा को छोड़े गई भीम अब रुधन मचाते है रिभीम अब रुधन मचाते है पिता रामजीरा दुखी बेटे समझाते हैं अब तुम्हारी मा तुम्हें बोल नहीं सुनाएगी और जिसने जनम लिया है उसको इस संसार छोड़कर के जाना है इसलिए दहर को धरड करो बेटा नोकरी उनकी छूटी गई इथर रामजीराओ की नोकरी भी छूट जाती है मेरे भाईयो नोकरी उनकी छूटी गई है भारी परवार तबाई घर में आई गई फिरता पोली आए है ने फिरता पोली आए है एली फेश्टरी स्कूल में दाख खिला करवायो है किरकिट के बड़े खिलाई है पहलवानी भी करे भी मजी अत्वल साली है मात दुसरी जी जाबाई रे मात दुसरी जी जाबाई करे सो तेलो प्यार भी मजी किसमत भूटी गई इधर मा भी मा तो इस संसार को छोड़ करके जुदा हो जाती है इधर राम जी राव की दूसरी बतनी जी जाबाई किस प्रकार सी आज भी म को सो तेला प्यार करती है इधर भी म की तो किसमत भूट जाती है प्यार नहीं करती है जी जाबाई सो तेला प्यार दिखा रही है एक दिन घर से भागे गए एक दिन घर से भागे गए आदी रात पेड़ की बैथे बावा साहब सोच रहे एक दिन घर से भागे गए आदी रात पेड़ से बावा साहब सोच रहे सिचाना पूड भई मेरी रे सिचाना पूड भई मेरी फेली भारत में कुरीत दुखी सोच जलता सारी फेर उनी कदम बढायो है फेर उनी कदम बढायो है 1907 वी इश्वी में में ट्रिक फल पायो है पासवय भी मरावाई पासवय भी मरावाई भयोपात सम्मान खुशी है दलत लोगों भाई ग्यान के जोती चलाती हूँ बोधिसत्त की अमरे कहानी गाएं सुनाती हूँ सजनों बात बताती हूँ सजनों कत्रा सुनाती हूँ बोधिसत्त की अमरे कहानी तुमी सुनाती हूँ महामास की बात जवई केलिस करने जानी ले गई पिता को साथ बढ़ोदा महामास की बात जवई केलिस करने जानी ले गई पिता को साथ बढ़ोदा साहूर जधानी देमकों पास दिखायो है रेवीमकों पास दिखायो है पूछी है कुछ प्रिशन की उत्तर सही बतायो है जत्रवत राजानी दीनी जत्रवत राजानी दीनी प्रत्रम स्रेणी दी ये पास उनिस वारा में की नी साहता प्रोफेसर करते थे साहता प्रोफेसर करते शेक मोहमबद हस्यानी उली फिर बढ़ाते थे कि घडन सत्य बताती हूँ कि घडना एक घड़ी वाई दो प्रवरी उनिस सो तेरा को पिता भी छुड़े गए अकेले रहे गए हैं बाई रे अकेले रहे गए हैं बाई अब अपनों न कोई दिखाए नेल से नीर गए हो आई इधर किस प्रकार से भीम को धहर को धहर करवाते हैं साउजी महराज पिता से भी विछुड़न हो जाता है अब तू अकेले रहे गए हैं तबसा याजी महराज भीम को गोदे उठायो है तबसा हूँ महराज भीम को गोदे उठायो है परन विदेस भीम को तभी उनेल पठायो है पहुचे अमेरिका में जाई रे पहुचे अमेरिका में जाई ली पोलम्बीयावी सुबे त्यालेमे सिच्छा आरम करी जाई सरत वस एक सामने है रिसरत वस एक सामने है बड़ो दार यास में करो लो करी यही द्यान में है बात यही मन में भाई है बात यही मन में भाई है बोदिसत की अमर कहानी गाई सुनाती हूँ सजनों बात बताती हूँ पुर सजनों कथा सुनाती हूँ बोदिसत की अमर कहानी गाई सुनाती हूँ इधर साउजी महराज ने फिस्पकार शे बाबा शाब को यहनी की बड़ोदा की रहासत को शमालने के लिए पूरी जुम्मेदारियां शूप दी हैं बाबा शाब को पूरा फुरा दिकार दे दिया है पागुन मनसा पूर कि सिच्छा सवई पाई लई पागुन मनसा पूर कि सिच्छा सवई पाई लई M.E.P.H.D.L.V. चोदे डिगरी पाई लई प्रोफेशर उने बनायो है रिप्रोफेशर उने बनायो है लेकिन बाबा प्रस्थाब की उनने ठुकरायो है आज हमारे मश्या ने चोदे डिगरी प्राप्त कर ली है M.E.P.H.D.L.V. और किस प्रकार से बाबा शाब को प्रस्थाब दिया गया है लेकिन प्रोफेशर का प्रस्थाब जब उने दिया गया तो उने भी ये प्रस्थाब फटरा दिया है M.E.C. लंदन में किली M.E.C. लंदन में किली समें गयो जब पूर्ट गरवर्ड होता गेली नी गए बढ़ होता में आई मिलो इस्टेज भी खाग ये कांपजन ललपद पायो M.E.C. अजो इस्टेट भीवाग में A.C. जनरल पदो जब उने प्राप्त हो जाता है तो चपरासी भी हमारे बावाशावशे घ्रडा करता है M.E.C. चपरासी उन्हें चड़ाता था चुआ चूति की कारड नहीं वो पास में आता था सिच्चा सब वीकार मेरी वई सिच्चा सब वीकार वई ना मिलता है सम्पान भीम के मन में कसकी रखी इधर बाबा साम सोच रहे हैं कि मैंने इतनी डिग्रिया प्राप्त कर ली है इतनी पढ़ाई कर ली है लेकिन शम्मान नहीं मिल्ला है वड़ी ही चिंत्त हो रहे हैं ध्यान देना भीमने मन में ठाने लई अब तोड़ू बेड़ी पाखनवादी नोकरी छोड़ी दई किसंकत बहुती उठायो है रिकिसंकत बहुती उठायो है चार चार बच्चन को भईया उनने प्यागो है दुकी है रमा भाई प्यारी दुकी है रमा भाई प्यारी लेकिन बाबा सा हमसे धर्ष बात करे सारी दुकी भी मा भाई प्यारी रे दुकी भी मा भाई प्यारी लेकिन बाबा सा हमसे धर्ष बात करे सारी अधर रमा भाई पर भी बहुत संकट है यनि की चार-चार वेटे मैया को छोड़ करके इस दुनिया से चले जाते हैं और सिच्छा की तरफ बाबा साब ने जादा गोर किया इतने बच्चों की तरफ ध्यान नहीं दिया और सारे संसार के लिए उन्होंने इतना सब कुछ किया है और फिर भी हमारे समाज के लोग नहीं समझ पा रहे हैं हमारे बाबा साब को पाबन सन उन्निस्सो छपबन चोदे अत्टू बर्य भाई नांग पुर की पाबन हुमी साहब पहुच जाई धर्म परिवर्तन कर दीनों रिधर्म परिवर्तन कर दीनों पाँच लाख लोगों के संग में बुद्ध कुमार के गहलीनों इधर नांग पुर की पवित्र भुमी बल एक दो नहीं यानिकी पाँच लाख लोगों के शाथ में चंद्रमणी धम गुरू के साथ वो दिशत बावा साब ने बौधर्म की दीच्छा ग्रहर ली किस प्रकार शेप हमारे मश्या ने धरम परबर्तन किया बुद्ध को मारक गहलीनों पाँच लाख लोगों के संग में बुद्ध को मारक गहलीनों तयो समिध हनु बनाई है बोधिसत की अमर कहानी गाई सुनाई है बड़ी ही शंकटों का सामना किया है में रमा वाई ने बावाशाब ने भी बहुत ही संकट जेले लेकिन पीछे नहीं हुए लोंद कहीं समझाए सुनो सवध्याने लगाई है मानो भीम की सीख रही ललिता समझाई है सुनो सवध्याने लगाई है बोधिसत की अमर कहानी गाई सुनाई है शिम्मिले आप नालेज विसरतन बापा सहब कहाते है सुनो सब भाई और बहनों सुनो सब भाई और मेहनों तज़ते ओ ढोंपा खंडलमान लेउन लिता को कहिनों प्रतिग्याई बास याद रखना बोलो नमो बुथाए प्रेम से जे भीम तुम कहना भीम का मिशन वड़ाती हूं प्रेम का मिशन वड़ाती हूं पोद सक्त की अमरे कहानी तुम्हे सुनाती हूं और आप सभी लोग ये सुन रहे हैं वारा माशी ललता बौद की आवाज में प्रिया कहशित अली गंजेटा की तरफशे और हमारे पास में बैटे हुए हैं हमारे पती देव जी बुद्ध कथा वाचक ओमबीर बौद जी हमारे पास में शंगीत पर सयोग कर रहे हैं विपन मस्थाना रिंकू तुफानी तया बोलो मा भीमा के छैया की रे तया बोलो तया बोलो मा भीमा के छैया की रे तया बोलो दया बोला मह माया के छहिया की रे दया बोला